साथियों नमस्कार, Piping And Mechanical Gyan में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस video में जानेंगे जो मीट्रिक साइज का नट बोल्ट होते हैं उसका Spanner size कैसे निकालते हैं और allen bolt तथा grub screw का allen key size कैसे पता करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस video को लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करना न भूलें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बोल्ट साइज से spanner का साइज निकालने का फार्मूला होता है, लेकिन यह फार्मूला सभी बोल्ट के साइज के लिए लागू नहीं होता है। सबसे पहले जानेंगे इवन नंबर यानी सम संख्या के बोल्ट साइज का Spanner size निकालने का तरीका। तो सम संख्या के बोल्ट साइज के लिए फार्मूला है bolt size into one point five plus one, या इस तरह भी निकाल सकते हैं bolt size plus bolt size का आधा प्लस वन। एम टू यानी दो एम एम से लेकर एम फोर्टीन यानी चौदह एम एम थिकनेस तक के बोल्ट का Spanner size निकालने के लिए इस फार्मूला का यूज करते हैं। आइए एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। एम टू का बोल्ट है तो two into one point five plus one equal to four, तो दो एम एम बोल्ट के लिए चार एम एम का spanner लगेगा। या इस तरह के से भी निकाल सकते हैं, टू प्लस टू का आधा one plus one equal to four, इस तरह भी निकाल सकते हैं। एम फोर यानी चार एम एम का बोल्ट है तो four into one point five plus one equal to seven, या चार प्लस दो प्लस वन बराबर सात। चार एम एम बोल्ट के लिए सात एम एम का spanner लगेगा। ऐसे ही सिक्स एम एम का बोल्ट है तो six plus three plus one बराबर दस। ऐसे ही अगर चौदह एम एम का बोल्ट है तो चौदह प्लस चौदह का आधा सात प्लस वन, तो बाईस एम एम का spanner लगेगा। एम टेन यानी दस एम एम का बोल्ट है तो इसमें यह फार्मूला लगेगा, bolt size plus bolt size का आधा प्लस दो। जो ऊपर वाला फार्मूला है इसमें केवल एक की जगह पर यहाँ दो हो जाएगा। यह फार्मूला केवल दस एम एम बोल्ट के लिए लागू होता है। एम टेन बराबर ten plus five plus two equal to seventeen, दस एम एम बोल्ट के लिए सत्रह एम एम का spanner लगेगा। तो यह था दो एम एम से लेकर चौदह एम एम तक बोल्ट का Spanner size निकालने का फार्मूला। अब जानते हैं सोलह एम एम से ऊपर के बोल्ट का Spanner size निकालने का तरीका। सोलह एम एम थिकनेस के ऊपर बोल्ट का Spanner size निकालने का फार्मूला यह होता है, bolt size into one point five, इसमें केवल एक नहीं जोड़ा जाता है, बोल्ट साइज का डेढ़ा कर दे-, देते हैं तो Spanner size आ जाता है। उदाहरण के द्वारा समझते हैं। एम सिक्सटीन यानी सोलह एम एम का बोल्ट है तो sixteen point one point five इक्वल टू ट्वेंटी फोर या सोलह प्लस सोलह का आधा आठ इक्वल टू चौबीस। सोलह एम बोल्ट के लिए चौबीस एम का spanner लगेगा। ऐसे ही अठारह एम बोल्ट के लिए सत्ताईस एम का spanner लगेगा। बीस एम बोल्ट के लिए तीस एम का spanner लगेगा। अब जानते हैं ऑड नंबर यानी विषम संख्या के बोल्ट साइज का spanner size कैसे निकालते हैं। ऑड नंबर के बोल्ट साइज का spanner size निकालने का फार्मूला है bolt size into one point five plus one या bolt size plus bolt size का हाफ प्लस वन। यह सेम फार्मूला है जो पीछे अभी आपने देखा। इसमें केवल एक अंतर होता है कि जब भी हम बोल्ट साइज का आधा करते हैं तो उसके बोल्ट साइज का मान पॉइंट में यानी दशमलव में आता है, तो spanner size निकालते हैं तो दशमलव को नहीं जोड़ते हैं। आइए एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। एम थ्री यानी तीन एम एम का बोल्ट है तो तीन प्लस तीन का आधा वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव में से केवल एक को पिक करेंगे तो तीन प्लस वन प्लस वन बराबर पाँच, तो तीन एम एम बोल्ट के लिए पाँच एम एम का spanner लगेगा। पाँच एम एम के बोल्ट के लिए पाँच प्लस दो, इसमें पाँच का आधा टू पॉइंट फाइव है तो पॉइंट फाइव को फार्मूला में नहीं ऐड करेंगे, तो five plus two plus one बराबर आठ, तो पाँच एम एम बोल्ट के लिए आठ एम एम का spanner लगेगा। ऐसा ही सात एम एम बोल्ट के लिए ग्यारह एम एम का spanner लगेगा। नौ एम एम बोल्ट के लिए चौदह एम एम का spanner लगेगा। अब जानते हैं allen bolt और उसमें यूज होने वाले allen key के बारे में। एक एम एम से लेकर पाँच एम एम तक allen bolt में माइनस एक या एक कम करके allen key का यूज करते हैं। जैसे पाँच एम एम के allen key bolt को डिसमेंटल या असेंबली करने के लिए चार एम एम का allen key लगेगा। ऐसे ही तीन एम एम allen bolt के लिए एक एम एम कम कर देंगे तो दो एम एम का allen key लगेगा। अब जानते हैं पाँच एम एम से ऊपर के allen bolt के लिए कितने एम एम का allen key लगेगा। पाँच एम एम से ऊपर के allen bolt में माइनस दो यानी दो कम करके allen key का प्रयोग करते हैं। जैसे छः एम एम के allen bolt को असेंबली या डिसमेंटल करने के लिए चार एम एम का allen key लगेगा। सात एम एम के लिए पाँच एम एम का allen key लगेगा। ऐसे ही आठ एम एम allen bolt के लिए छः एम एम का allen key लगेगा। ये जानते हैं grub स्क्रू को डिसमेंटल या असेंबली करने के लिए कितने का allen key use करते हैं। किसी भी grub स्क्रू को असेंबली या डिसमेंटल करने के लिए जितने एम एम का ग्रू स्क्रू होता है उसका हाफ साइज का allen key use करते हैं। जैसे चार एम एम ग्रू स्क्रू है तो दो एम एम का allen key use करेंगे। अगर छः एम एम का ग्रू स्क्रू है तो तीन एम एम का allen key use करेंगे। ऐसे ही अगर आठ एम एम का ग्रो स्क्रू है तो चार एम एम का allen key use करेंगे। और अगर आप सूत या इंच साइज का बोल्ट का Spanner size निकालना नहीं जानते हैं तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, देख सकते हैं। दोस्तों, मुझे आशा नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि ये video आपको पसंद आया होगा। अगर मेरे video से आपको थोड़ा भी मदद होता हो तो video को लाइक करें। कुछ भी आपके मन में क्वेश्चन रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें, ताकि अगला video का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। मेरे video को देखने के लिए आपको दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।